हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम जगविंदर है। चलिए इस वीडियो में हम जानते हैं सबनेटिंग के कुछ और कॉन्सेप्ट्स के बारे में और स्टार्ट करते हैं विद TCP/IP मैथ। तो सबनेटिंग सीखने के लिए सबसे पहले हमें कुछ कन्वर्जन्स आनी चाहिए, जैसे कि Decimal टू Binary और Binary to Decimal conversions. हमें नंबर सिस्टम्स को चेंज करना आना चाहिए। उसका कारण ये है कि जो हमारे कंप्यूटर्स हैं वो Binary सिस्टम में डील करते हैं और जो हम ह्यूमन बींग्स हैं हमें Decimal सिस्टम आसानी से याद रहता है। तो चलिए सीखते हैं हम इसे कैसे परफॉर्म कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं with Decimal to Binary conversion. देखिए, अभी तक जो हम नंबर सिस्टम यूज़ करते आ रहे हैं उसका बेस 10 होता है, यानी कि अगर आप मार्केट में जाते हैं और ये बोलते हैं कि टेन रुपीज़, हंड्रेड रुपीज़, यानी कि वो सब मल्टीपल ऑफ 10 में होते हैं। जैसे कि अगर आपके पास 1 है नंबर तो हम उसको ten raise to the power zero बोल सकते हैं कि किसी की भी पावर 0 हो जाती है तो वो 1 आ जाता है। इसी तरीके से ten raise to the power 1 जो इक्विवेलेंट है 10 के, और अगर हम ten raise to the power 2 करेंगे यानी कि 10 मल्टीप्लाई 10 करेंगे तो वो 100 होता है। और इसी तरीके से 3 बार अगर हम 10 को मल्टीप्लाई करेंगे, 10 इंटू टेन इंटू टेन, तो वो बन जाएगा हमारा 1000। यानी कि यहाँ पे जो भी मल्टीपल्स हो रहे हैं वो 10 से हो रहे हैं। अगर आप 10 को 10 से मल्टीप्लाई करते हैं वो 100 हो जाता है, और 100 को 10 से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो 1000 हो जाता है, और अगर हम 1000 को 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो 10,000 हो जाएगा। यानी कि जो नंबर सिस्टम हम यूज़ करते हैं वो बेस 10 का होता है। अब देखिए एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे कि 79, इसमें 9 जो है वो वंस पोजीशन पे है, यानी कि यूनिट पोजीशन पे है, और अगर आप इसको रिलेट करते हैं तो यानी कि 9 टाइम्स 1 हो जाएंगे। आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे अगर 9 को 1 से तो 9 यहाँ पे आएगा, और क्योंकि 7 जो है यहाँ पे 10th प्लेस पे है, यानी कि 7 को आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा विद 10, जो कि बन जाएगा 70, और फाइनली जो नंबर हमारे पास आ जाएगा वो 70 प्लस 9 यानी कि 79 आ जाएगा। तो इस नंबर सिस्टम से हम बड़े फैमिलियर होते हैं जो कि बेस 10 को यूज़ करता है, लेकिन हमारा जो कंप्यूटर सिस्टम है या हमारी जो सबनेटिंग है उसे सीखने के लिए हमें बेस 2 नंबर्स की कन्वर्जन भी आनी चाहिए, यानी कि हमें वहाँ पे जो नंबर यूज़ करना है वो बेस 2 होगा। ये कैसे होता है इसको भी सीखते हैं। ये वैसे तो बहुत आसान है। यहाँ पे सेम कॉन्सेप्ट है कि देखिए अगर आप 2 रेज टू the power 0 करेंगे तो किसी की भी पावर 0 हो जाती है तो वो इक्वल टू 1 हो जाता है। इसी तरीके से 2 raise to the power 1 2 होगा, और अगर हम 2 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 4 हो जाएगा। 2 को 3 टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे यानी कि 2 इंटू टू इंटू टू तो 8 हो जाएगा। इसी तरीके से 2 रेज टू the power 4, अगर हम 2 को 4 टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो वो 16 हो जाएगा। इसको सीखने का देखिए एक और तरीका भी है कि आप हर एक में यहाँ पे देखिए 10, अगर हम बेस 10 को यूज़ कर रहे हैं तो मल्टीप्लाई कर रहे हैं इट विद 10, और यहाँ पे अगर आप बेस टू को यूज़ कर रहे हैं तो जो भी पिछला नंबर आ रहा है उसको आप मल्टीप्लाई कर रहे हैं टू से, यानी कि वन से हमने मल्टीप्लाई किया टू को तो वो डबल आ गया टू, टू को मल्टीप्लाई किया टू से तो वो फोर आ गया, फोर को अगेन मल्टीप्लाई किया टू से एट आ गया और इसको अगेन टू, इसी तरीके से सिक्सटीन, थर्टी टू, सिक्सटी फोर और वन ट्वेंटी एट। हम इसको कहीं तक भी लेके जा सकते हैं, तो हम इसको लिमिट करते हैं up to eight bits only या एट नंबर्स तक ही लेते हैं। अब एक कन्वर्जन देख लेते हैं, जैसे कि ये नंबर है Binary में आपके पास और इसका अगर हमें Decimal इक्विवेलेंट निकालना है तो वो कैसे निकालेंगे। तो देखिए मेरे पास एट बिट्स हैं, यानी कि ज़ीरो वन डबल ज़ीरो और फोर टाइम्स वन, और इसमें भी जो हमारी पोजीशंस हैं वो बिल्कुल वैसे ही हैं। सामने आपके टेबल बना रखा है वन टू फोर एट और उसके बाद हमारा सिक्सटीन आएगा, यहाँ से थर्टी टू आएगा, सिक्सटी फोर आएगा और वन ट्वेंटी एट आएगा। तो जितनी भी हमारी बिट्स ऑन है या वन है उनसे हम मल्टीप्लाई करेंगे इक्विवेलेंट नंबर को और फाइनल रिजल्ट ले आएंगे। और अगर जहाँ पे हमारी बिट्स ज़ीरो हैं, और क्योंकि अगर हम किसी भी नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे विद ज़ीरो तो वो ज़ीरो हो जाता है, तो उनको हम कंसिडर नहीं करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस साइड से लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट से, और वन को हम अगर, क्योंकि ये वन है और वन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास वन आ जाएगा। अगेन ये जो सेकंड पोजीशन पे है ये हमें टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तो यहाँ पे टू आ जाएगा। ये जो थर्ड पोजीशन पे है अगर हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे विद फोर तो हमारे पास फोर आ जाएगा। अगेन इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास एट आ जाएगा। और अगर हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे ज़ीरो को सिक्सटीन से तो यहाँ पे हमारा ज़ीरो ही रहेगा, क्योंकि अगर आप ज़ीरो को किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो ज़ीरो आ जाता है। इसके आगे बढ़ते हैं, इस ज़ीरो को भी अगर हम थर्टी टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा ज़ीरो ही रहेगा। और इसी तरीके से अगर हम वन को सिक्सटी फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये सिक्सटी फोर हो जाएगा और वन ट्वेंटी एट अगेन हमारा ज़ीरो है और इसको भी ये यहाँ पे भी ज़ीरो आ जाएगा। और अगर हम जितने वंस हैं हमारे पास, अगर देखिए हम उनको अगर हम ऐड करेंगे, यानी कि जो ये नंबर हमारे पास आया है it is equivalent to seventy nine. तो अगर आप सेवेंटी नाइन जो Decimal में हमारा बेस टेन में ऐसे लिखा हुआ है, अगर हम उसको Binary में देखते हैं तो उसका इक्विवेलेंट बनता है ज़ीरो वन डबल ज़ीरो और फोर टाइम्स वन। तो इस तरीके से आप कन्वर्जन कर सकते हैं। चलिए एक और एग्जांपल देखते हैं। तो इस बार हम नंबर ले रहे हैं वन सेवेंटी टू, जिसमें अगेन वही कॉन्सेप्ट है बेस टू में। ये टू को हम वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू आएगा। टेंथ पोजीशन पे हमारा सेवन है और अगर हम सेवन को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे हमारे पास सेवेंटी आ जाएगा। और हमारा हंड्रेड पोजीशन पे वन है और अगर अगर हम वन को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास हंड्रेड ही आएगा क्योंकि वन हंड्रेड है और ये टोटल नंबर बन जाएगा वन सेवेंटी टू। अब इसको अगर हम Binary में देखें, हमारे पास ये नंबर हो और हमें इसको कन्वर्ट करना हो तो हम कैसे कन्वर्ट करेंगे। तो हमारे पास एक नंबर है, मान लीजिए वन ज़ीरो One zero one one zero zero. तो अगेन ज़ीरो को अगर आप वन से मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि हमने यहाँ पे टेबल बना रखा है अपना one two four eight sixteen thirty two sixty four, तो अगर हम इसको वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये ज़ीरो हो जाएगा, अगेन ज़ीरो। लेकिन ये जो थर्ड पोजीशन पे वन है, क्योंकि वन को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास रिजल्ट फोर आएगा। अगेन उसके साथ वाला अगर वन को मल्टीप्लाई करेंगे एट से तो एट आ जाएगा, सिक्सटीन के लिए ज़ीरो, थर्टी टू के लिए वन और अगेन वन ट्वेंटी एट के लिए भी वन। और इस नंबर को अगर हम ऐड करेंगे तो देखिए यहाँ पे हमारे पास 172 नंबर आ गया है। तो इस तरीके से हम कन्वर्जन्स कर सकते हैं अपनी। हमारे पास अगर Binary Number हो तो उसको हम इस तरीके से उसके इक्विवेलेंट Decimal में लेके आ सकते हैं, या कोई भी Binary Number आप लेके उसे मल्टीप्लाई करते जाइए, जो ज़ीरोज़ हैं आप ये टेबल को सामने रखिए one two four eight sixteen thirty two sixty four और वन ट्वेंटी एट को, और उसके इक्विवेलेंट यहाँ पे ज़ीरोज़ को ज़ीरोज़ करते जाइए और जितने भी वन्स हैं उनके एडजेसेंट नंबर से मल्टीप्लाई करके एक फाइनल आप Decimal नंबर निकाल सकते हैं। चलिए इसको थोड़ा सा और क्लियर करते हैं जिनको अगर थोड़ा सा डाउट रह गया हो। वैसे तो ये बड़ा आसान मेथड है, शॉर्टकट मेथड है हमारे पास, लेकिन हम इसको ऐसे भी देख सकते हैं कि देखिए एक मेरे पास नंबर है जैसे one zero double one zero, तो क्योंकि देखिए यहाँ पे बेस इसका टू है, बेस टू सिस्टम में हमें उसको मल्टीप्लाई करना होता है विद टू। तो अगर हम इसको लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट या राइट साइड से स्टार्ट करते हैं तो देखिए फर्स्ट बिट जो है वो ज़ीरो है, और ज़ीरो को अगर हम two raise to the power zero यानी कि वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये ज़ीरो ही आता है। किसी भी नंबर को अगर हम ज़ीरो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो ज़ीरो होगा। अगर नेक्स्ट नंबर हमारा वन है और वन को two raise to the power one यानी कि टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो टू आएगा। अगेन हमारा नेक्स्ट नंबर जो है वो वन है और वन को अगर हम two raise to the power two यानी कि फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर आ जाएगा, और इसी तरीके से ये ज़ीरो और सिक्सटीन आ जाएगा। और हमारे पास हमें सिर्फ इन नंबर्स को ऐड कर देना है और ऐड करके हमारे पास रिजल्ट आ जाएगा। तो इन दो तरीकों से हम Binary Number को Decimal नंबर में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.